नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारी इस खास पेशकश में। मैं हूं प्रीति सिंह, आप देख रहे हैं ABHINAV PAHAL। आज के अंक में हम बात करेंगे स्वास्थ्य के क्षेत्र में बेहतरीन काम करने वाले महाराष्ट्र के लातूर जिले की। दुनिया में सबसे ज्यादा आबादी होने के बावजूद एक समय में ये माना जाता था कि भारत स्वास्थ्य के क्षेत्र में सबसे कम व्यय करता है, लेकिन हाल के सालों में हमने देखा है कि देश में हर व्यक्ति तक बेहतर स्वास्थ्य सुविधाओं की पहुंच सुनिश्चित करने के लिए लगातार हेल्थ इकोसिस्टम और इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत किया जा रहा है। आयुष्मान भारत और जन औषधि Scheme से गरीबों को एक लाख करोड़ रुपए की बचत हुई है हाल के सालों में। इस साल महाराष्ट्र के लातूर जिले को प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों के जरिए बेहतरीन स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान करने के लिए Prime Minister Award for Excellence in Public Administration से सम्मानित किया गया। किसी भी देश की उन्नति उसके नागरिकों के अच्छे स्वास्थ्य पर ही निर्भर करती है, इसलिए सार्वजनिक स्वास्थ्य ढांचे को लेकर एक मजबूत दृष्टिकोण अपनाना जरूरी है, ताकि स्वास्थ्य को लेकर जागरूकता को बढ़ावा देने के साथ ही बचाव और इलाज पर भी ध्यान दिया जाए। और इसी दिशा में महाराष्ट्र के लातूर में केंद्र सरकार की प्रमुख आयुष्मान भारत योजना के तहत 233 हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स को लगातार मजबूत किया जा रहा है। इसमें खासतौर से गर्भवती महिलाओं, बच्चों, किशोरियों की स्वास्थ्य जांच, संक्रामक रोगों, कैंसर, डायबिटीज जैसी गंभीर बीमारियों के उपचार पर खासा जोर है। साथ ही स्वस्थ जीवन शैली अपनाने को लेकर लोगों को यहां जरूरी सलाह भी दी जाती है। आखिर कैसे लातूर ने हासिल किया ये लक्ष्य, क्या रही चुनौतियां और क्या है बाकी ऐसे जिलों के लिए सबक जो हर व्यक्ति तक स्वास्थ्य की बेहतरीन सेवाएं पहुंचाने के प्रयास में लगातार लगे हुए हैं। आज हम करेंगे इसी पर चर्चा और इस पर बातचीत के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं खास मेहमान। हमारे साथ हैं विशाल चौहान जी, जो कि संयुक्त सचिव हैं स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय भारत सरकार में। बहुत बहुत स्वागत है आपका विशाल चौहान जी, शुक्रिया हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए। साथ ही हमारे साथ लातूर के जिलाधिकारी पृथ्वीराज बीपी स्टूडियो में इस समय मौजूद हैं। पृथ्वीराज जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए और साथ ही आपका भी स्वागत। इसके साथ ही लातूर जिले से एक लाभार्थी विश्वनाथ भानुदास शिंगण भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आपका स्वागत है विश्वनाथ जी, हम आपसे आपके अनुभव को जानेंगे इस कार्यक्रम में, आपसे भी बातचीत करेंगे। शुक्रिया आपका भी हमारे साथ जुड़ने के लिए। लातूर में अगर हम देखें तो कैंसर के निदान के लिए संजीवनी अभियान और मातृ मृत्यु दर रोकने के लिए जीवन रेखा कक्ष जैसी innovative स्कीम्स भी लागू की गई हैं। प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों के व्यापक नेटवर्क के माध्यम से लगभग 50 लाख लोगों को स्वास्थ्य सेवाएं देने के लिए लातूर जिले को यह पुरस्कार दिया गया है।
महाराष्ट्र के लातूर जिले के ग्रामीण क्षेत्रों में हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर ने स्वास्थ्य सेवाओं की बदली है तस्वीर।
आयुष्मान भारत के हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर के द्वारा हम सभी एक्सटेंडेड सर्विसेज तो दे ही रहे हैं, साथ में एक हेल्दी विलेज किस तरह से बनाया जाए, एक हेल्दी कम्युनिटी किस तरह से बनाई जाए, इसके बारे में भी हम प्रयत्न कर रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर में लोग जिसके लिए जाया करते थे तो वो सारी सर्विसेज अब हमने हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स के माध्यम से हमने देना शुरू कर दिया है। गाँव में जो प्रिवेंटिव एस्पेक्ट है मेडिसिन का, जिस पे पहले इतना फोकस नहीं होता था लेकिन अब फोकस होने लगा है, तो उसके द्वारा हमने वेलनेस एक्टिविटीज़, योगा की एक्टिविटीज़ और एक हेल्दी लाइफस्टाइल कैसे जिया जाए, तो उसके बारे में गांव में काफ़ी हमने कैंप्स रखे, लोगों को इसके बारे में इंफॉर्मेशन दिया और इसमें काफ़ी हद तक हमें इसमें सक्सेस भी मिला है।
ये सेंटर्स गांव के काफी नजदीक हैं, जिससे गांव वालों का यहां पहुंचना तो सुगम हुआ ही है, साथ ही उन्हें अच्छी स्वास्थ्य सेवाएं गांव के आसपास ही मिल रही हैं।
आयुष्मान भारत से हम जैसे गांव को लोगों को हर पाँच किलोमीटर पर एक डॉक्टर मिला।
डोर स्टेप अप्रोच हमने रखा कि हमारे जो हेल्थ फैसिलिटी प्रोवाइडर हैं वो गांव में लोगों के घर तक जाएंगे, वहाँ उनका स्क्रीनिंग करेंगे, एक तरह से उनका विश्वास जीतेंगे ताकि उन लोगों को ट्रीटमेंट पे भरोसा आए। अगर कोई पेशेंट है, सीरियस पेशेंट है, तो उनका पैलिएटिव केयर का वो लोग ध्यान रखते हैं, फॉलोअप मेडिसिन्स वहाँ पे हो रही हैं कि नहीं वो कर रहे हैं। टेलीकंसल्टेशन के द्वारा हमने लगभग सवा तीन लाख लोगों को टेलीकंसल्टेशन का फ़ायदा दिया है, तो इसमें उनका ट्रैवलिंग का टाइम भी बचा है और जो स्पेशलाइज्ड ट्रीटमेंट है वो उनको सब सेंटर पीएचसी लेवल पे हमने अवेलेबल करके दिया है।
आयुष्मान कार्ड के माध्यम से स्वास्थ्य बीमा का लाभ जरूरतमंद तक पहुंचे, इसके लिए भी ये सेंटर्स महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे हैं।
जो इंश्योरेंस पार्ट है उसमें भी लातूर ज़िले में जो हमारे हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स हैं उनमें हमने कई प्रकार के कैंप लिए हैं और उन कैंप के ज़रिए हमने जो लाभार्थी हैं उन लोगों को हमने आयुष्मान कार्ड दिया गया है। इस आयुष्मान कार्ड से जो भी एम्पैनल्ड हॉस्पिटल्स हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं, जहाँ पे उन्हें और थोड़ा स्पेशलाइज्ड ट्रीटमेंट की आवश्यकता है तो वहाँ पे वो कार्ड का उपयोग कर सकते हैं और वहाँ पे उन्हें निःशुल्क उसका ट्रीटमेंट होगा।
आयुष्मान भारत योजना की वजह से मेरा इलाज मुफ्त हुआ।
आयुष्मान भारत की वजह से मुझे मेरी गर्भावस्था के दौरान सभी सेवाएं मिली और प्रसव के बाद भी सभी सुविधाएं मुफ्त मिली।
मेरे बच्चे के सभी टीकाकरण भी पूरे हो गए हैं।
आणि पूर्ण आहे माझ्या बाळाचे सगळे लसीकरण पूर्ण झाले.
पिछले तीन साल में हमारा जो ओपीडी का फुटफॉल है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हुआ है। तो इससे ये क्लियर है कि हमारे जो ग्रामीण भाग के लोग हैं उनको कॉन्फिडेंस आया है गवर्नमेंट की हेल्थ केयर फैसिलिटी पे। हम सारी सर्विसेज सभी जगह क्वालिटी ट्रीटमेंट हम प्रोवाइड करवा रहे हैं और जो एक मुख्य एम है कि लोगों का जो आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर है हेल्थ में वो कम होना चाहिए, तो वो काफ़ी हद तक लातूर ज़िले में वी हैव बीन सक्सेसफुल.
अभी किसी के सामने हाथ फैलाने की ज़रूरत नहीं है।
महाराष्ट्र के लातूर जिले के ग्रामीण इलाकों में गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य सेवा प्रदान करने के लिए हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर का प्रयास प्रशंसनीय है।
तो आइए इसी पर चर्चा की शुरुआत करते हैं। और पृथ्वीराज जी, पहला सवाल आप ही से है। आयुष्मान भारत योजना के तहत जो हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स है उनके सफल क्रियान्वयन के लिए PM एक्सीलेंस अवार्ड मिला लातूर को। जाहिर तौर पर ये गर्व की बात है, लेकिन ये अचीव करना कैसे मुमकिन हुआ, एक तरह से कितना अहम रहा ये मोमेंट, सबसे पहले हम ये जानना चाहेंगे।
लातूर ज़िले के लिए ये डेफिनेटली बहुत गर्व की बात है। लातूर ज़िला अगर आप देखेंगे तो वो मराठवाड़ा विभाग में स्थित है महाराष्ट्र के, जो ड्रॉट प्रोन है और वहाँ पे जो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है वो काफ़ी कम है, तो ये पिछड़ा हुआ इलाका है। तो ऐसे इलाके में जो बेसिक सर्विसेज हैं, हेल्थ सर्विसेज, वो हम एक समाधान तरीके से लोगों तक हम पहुँचा पाए हैं। तो इससे एक बहुत बड़ा हमारा जो जिला प्रशासन है उसको इस अवार्ड की वजह से एक समाधान हुआ है कि हमने जो सर्विसेज पहुंचानी चाहिए थी वो हम पहुंचा पाए हैं। और जाहिर सी बात है कि हमारे जो हेल्थ की टीम है, अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, उन्होंने जो काम किया है तो इस अवार्ड से उनको बहुत सम्मान मिला है।
हम्म, बिल्कुल। विशाल जी, जब यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज के विजन की बात होती है, हम जानते हैं कि आयुष्मान भारत योजना इस विजन के साथ 2018 में लागू की गई, अब करीब करीब पाँच साल। जब हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स इसके अंतर्गत हम बात करते हैं तो शुरू में ये माना जाता था कि सिर्फ इलाज पर फोकस है, अब ओवरऑल वेलनेस की बात होती है। किस तरह से इन पाँच सालों में तस्वीर बदली है, कौन-कौन सी नई सर्विसेज हैं जो ऐड की गई? मैं चाहती हूँ पहले थोड़ा आप मोटे तौर पर इसके बारे में जानकारी दे दें।
देखिए, जब वर्ष 2018 में माननीय प्रधानमंत्री जी ने छत्तीसगढ़ के बीजापुर ज़िले के जांगला करके एक गांव से पहले देश के हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर की का उद्घाटन किया था, तो उस समय उन्होंने कहा था कि देश के प्रत्येक गांव में हम एक लाख पचास हज़ार कुल हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर बनाएंगे। आज मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि आज देश में लगभग हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स की संख्या एक लाख साठ हज़ार हो गई है। और ये हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर एक खाली ट्रीटमेंट की बात नहीं करते हैं, ये प्रिवेंटिव और प्रमोटिव हेल्थ की भी बात करते हैं, जो कि बहुत ज़रूरी है। तो आज मुझे ये बताते हुए खुशी हो रही है कि आज जैसे कि अभी कलेक्टर साहब लातूर के कह रहे थे कि फुटफॉल बढ़ा है पूरे देश में लगभग 70 करोड़ फुटफॉल जो है इन एक लाख साठ हज़ार हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स में होता है और लगभग दो करोड़ से अधिक अभी तक वेलनेस सेशन हो गए हैं, जिसके अंदर योगा, जुम्बा, साइकिलिंग, वाकाथॉन, इस तरह की एक जीवन शैली बदलने के लिए प्रयास किया जाता है, ट्रेनिंग दी जाती है, एक ओरिएंटेशन किया जाता है। और इसके साथ ही एक जो प्रमोटिव हेल्थ की जब बात आती है तो खाली एक्सरसाइज करने की भी बात नहीं आती है, साथ साथ हमारा खाना पीना कैसा हो। आज जो है मिलेट्स इस साल जो है इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट भी घोषित किया है सरकार ने। और जैसे हम मिलेट्स का अपने खाने पीने में कैसे बढ़ावा दें, जो कि बड़ा स्वास्थ्यकारी फूड है, और तो उसके लिए भी बढ़ावा दिया जाता है ईट राइट कैंपेन के तहत। फिट इंडिया कैंपेन जो है उसके तहत भी कैसे एक्सरसाइज करी जाए उसके लिए भी बढ़ावा दिया जाता है। तो जब हम एक हमारा एक लाइफ स्टाइल बदलेगा, हम एक एक्टिव लाइफ स्टाइल में रहेंगे, तो निश्चित रूप से जो डायबिटीज़ जैसी बीमारी है या हाइपरटेंशन जैसी बीमारी है वो निश्चित रूप से कम होगी और उतना ही दवाई या उपचार की आवश्यकता कम पड़ेगी।
बिल्कुल। पृथ्वीराज जी, जब हम इन स्कीम्स की बात कर रहे हैं, सेंटर्स की बात कर रहे हैं, इम्प्लीमेंटेशन सबसे बड़ा पार्ट होता है किसी भी योजना का। अगर सफल क्रियान्वयन करना है और गांव में लोगों को इतना जागरूक रखना, समझाना थोड़ा सा मुश्किल काम है। मैं थोड़ा सा समझना चाहूँगी अभी कौन-कौन सी सेवाएं हैं जो लातूर में दी जा रही हैं, किस तरह की पहल है जो लागू की गई और कैसे उनमें आगे बढ़ा गया, ज़मीनी स्तर पर इसके इम्प्लीमेंटेशन की बात करें।
देखिए, इम्प्लीमेंटेशन में हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स को करने में कुछ मुख्य बातें हैं जो हमने सबसे पहले की थी, जिसमें नंबर वन है कि उसका इंफ्रास्ट्रक्चर और उसमें प्रॉपर ब्रांडिंग। सेकेंड स्टेप है कि जो मैन पावर है, जो डॉक्टर्स हैं, मेडिकल स्टाफ हैं, उनका हमने रिक्रूटमेंट किया और उनका एक रेगुलरली हमने ट्रेनिंग सेशंस रखा। अलग अलग तरीके की जो बीमारियां हैं, अलग अलग तरीके जो हेल्थ में चैलेंजेस आ रहे हैं, तो उससे रिलेटेड उनके लिए हमने ट्रेनिंग सेशन रखा। साथ ही में जो डायग्नोस्टिक टेस्ट हैं जो पहले अवेलेबल नहीं थे, तो वो डायग्नोस्टिक टेस्ट, जैसे हम एग्जांपल के तौर पे हम बोल सकते हैं कि ग्लूकोमीटर, जिसे हम डायबिटीज़ चेक करते हैं, हाइपरटेंशन, कैंसर, तो इस तरह की चीज़ों के हमने डायग्नोस्टिक टेस्ट वहाँ पे अवेलेबल करवाए। साथ ही में जो मेडिसिन्स हैं, इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है कि मेडिसिन्स वहाँ पे हम निःशुल्क दे रहे हैं। तो ये जो विस्तारित सेवा दे रहे हैं, सेवा के साथ में हम निःशुल्क मेडिसिन्स भी दे रहे हैं। तो मेडिसिन्स की अवेलेबिलिटी भी <clears throat> सभी सेंटर्स में करवाई। साथ में टेली कंसल्टेशन, जो कि बहुत बड़ा पार्ट है कि क्योंकि ग्रामीण भाग के लोगों को स्पेशलिस्ट डॉक्टर के पास ले जाना एक चैलेंज होता है, तो टेली कंसल्टेशन के माध्यम से हमने किया। और साथ में कम्युनिटी इन्वॉल्वमेंट, क्योंकि किसी भी इम्प्लीमेंटेशन में गवर्नमेंट पॉलिसी में अगर कम्युनिटी इन्वॉल्व नहीं है तो वो उतना यशस्वी नहीं हो सकता। तो जन आरोग्य समिति हमने नियमित तरीके से वहाँ पे इस्टेब्लिश की और उनका रेगुलरली हर महीने मीटिंग्स होता है। थोड़ा सा और मैं अगर डिटेल में जाऊँ तो हमारा जो हमने नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ को लेके एक बहुत बड़ा मैसिव कैंपेन District में किया, जिसमें हमने करीबन साढ़े सात लाख लोगों का हमने स्क्रीनिंग किया।
तो वो स्क्रीनिंग हमने किस तरह से किया, तो उसकी स्ट्रैटेजी में फर्स्ट स्टेप था कि डोर स्टेप अप्रोच। हमारे जो हेल्थ वर्कर्स हैं वो सभी गाँवों में जाके, हर एक घर में जाके वहाँ पे उन्होंने टेस्टिंग किया, स्क्रीनिंग किया। तो ये डोर स्टेप अप्रोच से हमें काफ़ी सफलता मिली। साथ में अपॉर्चुनिस्टिक स्क्रीनिंग, जो भी लोग हेल्थ सेंटर्स में आते हैं किसी पेशेंट को लेके, तो उनके साथ जो लोग आते हैं उनका भी हमने वहाँ पे स्क्रीनिंग कर लिया, क्योंकि ये साइलेंट डिजीज़ हैं, इनके बारे में हमें पता नहीं चलता है। तो अपॉर्चुनिस्टिक स्क्रीनिंग एक किया हमने। उसके बाद सभी जो हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स हैं वहाँ पे हम एक एनसीडी डे रखते हैं हर हफ्ते। उस दिन एनसीडी डिजीज़ जो कि हाइपरटेंशन, ब्लड डायबिटीज़, इसके बारे में अवेयरनेस दी जाती हैं। साथ ही में जो अलग अलग दिन होते हैं, जैसे वर्ल्ड डायबिटीज़ डे है फोर्टीन नवंबर को है, देन वर्ल्ड हार्ट डे है, तो इस तरह के कार्यक्रम हमारे हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स में हमने लिए, जिससे कि एक अवेयरनेस लोगों में बना, लोगों को पता चला कि इस तरह की बीमारियां होती हैं और वो खुद से थोड़ा आगे आके स्क्रीनिंग उन्होंने करवाया। और स्क्रीनिंग में मैं कहना चाहूँगा कि हमारा जो 30 प्लस एज ग्रुप का जो एलिजिबल पॉपुलेशन है उसका हम लोगों ने ऑलमोस्ट 80 परसेंट पूरे District का हमने कवर कर लिया है, जिसकी संख्या लगभग 8 लाख के आसपास है। और उसमें जो लोग भी इस बीमारी से ग्रस्त पाए गए हैं उनका एक रेगुलर ट्रीटमेंट हमने शुरू कर दिया है और डॉक्टर्स उसका एक कंटिन्यूस फॉलोअप भी लेते हैं।
लेते हैं, ठीक है। विशाल जी, थोड़ा सा आ, मैं समझना चाहूँगी, क्योंकि एम यही है कि स्वास्थ्य पर जो जेब पर बोझ आता है स्वास्थ्य पर खर्च का, वो कम से कम किया जाए, उसे बिल्कुल, और गांव में जो सुविधाएं हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा पहुंचाई जाए, इंफ्रास्ट्रक्चर लगातार मजबूत किया जाए। ऐसे में अलग अलग स्टेक होल्डर्स की भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है, अवेयरनेस बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है, कम्युनिटी का रोल अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। इन सबको आप कितना अहम मानते हैं और अब तक कैसे रहा है इसमें?
देखिए, अंतिम उद्देश्य तो यही है कि साधारण व्यक्ति की जेब पे असर ना पड़े, उसका खर्चा ना हो, और इसके लिए बहुत सारे प्रयास किए गए हैं। एक तो जैसे अभी टेली कंसल्टेशन की बात चली, तो अगर कहीं किसी को डॉक्टर को दिखाने के लिए District हॉस्पिटल या कम्युनिटी हेल्थ सेंटर जाना है तो उसके लिए उसको गाड़ी का खर्चा भी लगता है, और लेकिन अगर हम टेली कंसल्टेशन वही गांव में करा देते हैं तो घर बैठे बैठे ही उनकी जो है डॉक्टर से बात हो जाती है, स्पेशलिस्ट डॉक्टर से बात हो जाती है, तो गाड़ी का खर्चा बचता है, दिन भर की मजदूरी भी बच जाती है। दूसरी बात, जो प्रिस्क्रिप्शन लिखी डॉक्टर साहब ने, उसके लिए ये सुनिश्चित हो जाता है कि जो दवाई जो है, अब हमने सुनिश्चित की है कि सब सेंटर पे 105 तरह की दवाई उपलब्ध रहनी है, या या प्राइमरी हेल्थ सेंटर पे 173 तरह की दवाई उपलब्ध रहनी है। या टेस्ट की बात करें तो जैसे सब सेंटर पे 14 तरह के टेस्ट ज़रूर होने चाहिए, या प्राइमरी हेल्थ सेंटर पे तिरसठ तरह के टेस्ट होने चाहिए। तो जब ये टेस्ट और दवाइयाँ वहीं उपलब्ध हो जाती हैं, कंसल्टेशन वहीं मिल जाती है, तो नागरिकों का खर्चा बहुत बचता है। और मुझे बताते हुए खुशी हो रही है कि जब 2013-14 के नेशनल हेल्थ अकाउंट्स आए थे तो आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर भारत में लगभग 61 परसेंट होता था, जो अब घट के सैंतालीस परसेंट हो गया है। तो उद्देश्य यही है कि लगातार आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंडिचर को कम किया जाए। और वो कैसे कम होगा, क्योंकि जब भारत सरकार की योजना आई है, फिर PMJY में लगभग लोगों का बासठ हज़ार करोड़ खर्चा जो है देश के नागरिकों का PMJY में बचा है। कई हज़ार करोड़ रुपए जो है जन औषधि योजना के अंतर्गत नागरिकों का बच रहा है। और हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत करने के लिए प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर मिशन और 15 फाइनेंस कमीशन ने भी इस बार पहली बार स्वास्थ्य के लिए पैसा दिया है। तो जब जितना जितना सरकार का निवेश बढ़ता जा रहा है, नागरिकों पे इलाज का जो है बोझ कम होता चला जा रहा है।
ठीक है, और जाहिर तौर पर ज़मीन पे जो लोग हैं, यानी जो आम लोग हैं, उनका अनुभव जानना भी इस बहुत ज़रूरी हो जाता है। हमारे साथ एक लाभार्थी जुड़े हुए हैं लातूर से, विश्वनाथ भानुदास जी हमारे साथ हैं। विश्वनाथ जी, जो हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर है, जिसे लातूर में आप लोग आरोग्य वर्धिनी केंद्र कहते हैं, थोड़ा मुझे बताइए कि आपने या आपके परिवार में जो सदस्य हैं, कौन सी ऐसी स्वास्थ्य सेवाएं हैं जिनका लाभ लिया है?
बोलो।
क्या वो सुलभ थी, सस्ती थी, किस तरह का अनुभव आपका रहा, थोड़ा सा बताइए इसके बारे में।
हमारे गांव में दो तीन साल से आरोग्य वर्धिनी केंद्र शुरू है। तो मुझे एक बार मेरे शरीर को कमजोरी आई थी और चक्कर भी आई थी, इसीलिए ये क्या हुआ करके मैं आरोग्य वर्धिनी केंद्र में गया और वहाँ डॉक्टर मैडम ने मुझे तब ये चेकअप किया, तो इसमें मुझे शुगर और बीपी निकली। तो इसके इलाज के लिए उन्होंने मुझे दवा मुफ्त में दी। अब ये केंद्र में सात दिन में एक दिन योगासन का रहता है। योगासन के टीचर आते हैं और योगासन में मैं भी जाता हूँ और हमारे जो आसपास है खेड़े में आदमी वो भी आते हैं। सब शुगर।
ठीक है विश्वनाथ जी, यानी आप कह रहे हैं अब आसान हो गया है इलाज, और जो वीडियो कॉल का भी जिक्र किया, हम इसकी बात भी कर रहे थे यहाँ, उसकी सुविधा भी आप लोग को मिल रही है और उचित सलाह जो है वो आप लोगों तक पहुँच रही है। फिलहाल विश्वनाथ जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, अपना अनुभव आपने हमारे साथ बांटा। कुछ Innovation भी इस योजना के तहत आप लोगों ने की है, जिसमें संजीवनी अभियान है जो कि कैंसर के निदान के लिए है, मातृ मृत्यु दर रोकने के लिए जीवन रेखा कक्ष जैसे जो इनोवेटिव स्कीम्स हैं वो आप लोगों ने लागू किए हैं। कैसे काम किया इन स्कीम्स ने, कितना लाभ पहुंचा, कैसे बदलाव हुआ इन स्कीम्स के जरिए?
जी, आ, संजीवनी अभियान जो है वो बेसिकली महिलाओं में ब्रेस्ट कैंसर और सर्वाइकल कैंसर डिटेक्ट करने के लिए था। तो मराठवाड़ा में ये प्रमाण, मराठवाड़ा जो महाराष्ट्र का भाग है जिसमें लातूर स्थित है, उसमें ये बहुत ही हिडन बीमारियां हैं जिसका जो रेगुलर प्रमाण होता है उतना सामने नहीं आ रहा था।
ठीक है,
तो इसमें हमने क्या किया कि हमारे जो हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स हैं वहाँ पे जो हमारे डॉक्टर्स हैं, मेडिकल स्टाफ हैं, उनका हमने एक स्पेशल ट्रेनिंग लिया जिसमें सर्वाइकल कैंसर और ब्रेस्ट कैंसर डिटेक्ट करने के लिए क्या-क्या चीज़ें जानना ज़रूरी हैं, ये उनको हमने ट्रेनिंग दिया। उसके बाद उन्होंने लगभग साढ़े तीन लाख महिलाओं का District में इसका स्क्रीनिंग हुआ है। उसमें से जो सस्पेक्ट केसेस सामने आए हैं उनमें वीआई टेस्ट एक कहते हैं वो किया गया है और जहाँ पे ज़रूरत पड़ी वहाँ पे बायोप्सी भी किया गया है। और इसमें जो सस्पेक्ट केसेस कंफर्म हुए हैं उनका टर्शरी ट्रीटमेंट के लिए भी प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत Scheme से जो उनके पास जन आरोग्य कार्ड है उसका उन्होंने फ़ायदा लेके टर्शरी ट्रीटमेंट भी लिया है। मतलब कि स्क्रीनिंग से लेके फाइनल ट्रीटमेंट तक उनका, उनका कुछ भी खर्च नहीं हुआ है, पूरा निःशुल्क हुआ है। और ये बीमारियां ऐसी हैं जो महिलाएं आमतौर पे छुपाती हैं, breast cancer and cervical cancer, और जब बहुत ही स्थिति क्रिटिकल हो जाती है तब ये सामने आती है। तो इस स्क्रीनिंग प्रोसेस से हमें कई केसेस ऐसे मिले जो प्री कैंसरस स्टेजेस भी थे, तो जिसकी वजह से आ, ये एक अच्छा मुहिम हमारे District में हुआ है। दूसरा, लातूर ज़िले में जो मैटरनल मोर्टेलिटी रेट है, एमएमआर है, वो थोड़ा सा स्टेट एवरेज से ज़्यादा है।
अच्छा।
तो हमने फोकस किया कि जो प्रेग्नेंट महिलाएं हैं उसमें जो कई महिलाओं में जो कॉम्प्लिकेशंस होते हैं और लास्ट मिनट पे जो इश्यूज रेज होते हैं तो कैसे हम कंट्रोल करें। तो इसके लिए हमारे सभी जो आरोग्यवर्धिनी हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स हैं वहाँ पे नाइन्थ ऑफ एवरी मंथ हम एक स्पेशल कैंप लेते हैं जिसमें हम वहाँ के प्राइवेट डॉक्टर्स को भी इन्वॉल्व करते हैं कि आप भी आके इसमें हमारी मदद करिए। तो इसके थ्रू हम जो क्रिटिकल मदर्स हैं, जो रिस्क मदर्स हैं, हाई रिस्क मदर्स जिनको कहते हैं, उसका हम डेटा इकट्ठा करते हैं और इस डेटा को एक सेंट्रलाइज्ड हमने एक हेल्पलाइन शुरू की है जिसका नाम जीवन रेखा है, जो हम वीकली मॉनिटर करते हैं डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर लेवल पे। तो यहाँ से हम कॉल करके उन लोगों को, जैसे उनका डिलीवरी का डेट आता है तो उनका ट्रांसपोर्ट से लेके डिलीवरी तक का पूरा कोऑर्डिनेशन और इंतज़ाम गवर्नमेंट के द्वारा किया जाता है। तो इससे हमें उम्मीद है कि हमारा जो एमएमआर रेट है लातूर का वो स्टेट एवरेज से कम होगा निश्चित।
ठीक है, बिल्कुल। विशाल जी, जिस तरह से पृथ्वीराज जी ने भी बताया कि एमएमआर रेट जो है वो स्टेट के एवरेज से ज़्यादा था, यानी एक चुनौती थी जिसको समझा गया और उसके लिए इस तरह का innovative Scheme भी लागू की गई। आ, इस तरह के जो innovative आइडियाज़ हैं वो कैसे हेल्थ सेक्टर में अलग-अलग ज़िलों के लिए जो इसी तरह की चुनौतियों का सामना कर रहे हैं या हेल्थ सेक्टर में और तरह के चैलेंजेस हैं, उनके लिए क्या संदेश है आपका?
देखिए, जो सबसे बड़ा प्राइमरी सेक्टर का रिफॉर्म हुआ है हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर के माध्यम से, वो एक extra cadre community health officer का जो है उनकी पोस्टिंग जो है की गई है। और उससे लाभ ये मिला है कि जो पहले खाली एएनएम रहती थी गांव में या हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर में, अब जो है वहाँ पर एक ट्रेंड नर्स या आयुष डॉक्टर एक हो गए हैं। तो एक टीम के रूप में अब हमारी सी एच ओज, आशा और ए एन एम मिल के टीम के रूप में काम कर रहे हैं और बहुत बहुत innovative प्रैक्टिसेस जो है वो करते रहते हैं, चाहे वो कैंसर की स्क्रीनिंग के विषय में हो, चाहे वो मातृ एवं शिशु संबंधित के विषय में हो, चाहे वो मेंटल हेल्थ के विषय में हो। और इसका असर जो है हमारे हेल्थ पैरामीटर्स पे लगातार आ रहा है। जैसे कि मैं कहूँ आपको कि मैटरनल मैटरनल मोर्टेलिटी रेट 2015-17 में जो थी वो 122 थी, अब ये घट के जो है 97 हो गई है। इसी तरह इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट जो थी सैंतीस थी और अब वो घट के जो है 28 हो गया है। तो इस प्रकार हम लगातार एसडीजी की ओर बढ़ रहे हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की तरफ बढ़ रहे हैं। और इसमें जितने भी Innovations हैं, हमारा जो है एक पोर्टल है Innovations का, वो पूरे देश में जो इस तरह के Innovations हो रहे हैं, जैसे एम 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 टी एम करके एक तमिलनाडु में Scheme है, वहाँ पे उसको किया जा रहा है, जिसमें घर घर में हाइपरटेंशन और डायबिटीज़ की दवाई दी जा रही है। इसी प्रकार उत्तर प्रदेश में हर संडे को हेल्थ मेला आयोजित किया जा रहा है और आसाम में जो है हर एक क्वालिटी के विषय में एक स्वास्थ्य मेला का आयोजन किया जा रहा है। मध्य प्रदेश में, उड़ीसा में डे केयर सेंटर स्थापित किए जा रहे हैं। तो हर हर एक राज्य में हम देखते हैं कि कुछ ना कुछ Innovation हो रहा है और इसका हमने एक सेंट्रलाइज पोर्टल बनाया है और इस पोर्टल के माध्यम से हम साल में एक बार सभी राज्यों को जो Best Practices होती हैं Innovation सबमिट कराते हैं और उनको भी अवार्ड देते हैं, और जिससे कि सब राज्य एक दूसरे से सीखें और जहाँ पे जो सीखने की चीज़ है एक दूसरे को एक्सपीरियंस शेयर करें और इस तरह के एक प्रयास हम सदा हमारा रहता है।
बिल्कुल बिल्कुल। पृथ्वीराज जी, आपका क्या मैसेज होगा? न्यू इंडिया हम बना रहे हैं, हेल्थ सेक्टर अपने आप में काफ़ी अहम है, सिविल सर्वेंट्स का रोल भी अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्या आपका मैसेज होगा बाकी ज़िलों के लिए?
जो चैलेंजेस हैं, जितने ज़्यादा चैलेंजेस आते हैं तो उतने ही innovative सॉल्यूशंस निकलते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि लातूर एक मराठवाड़ा विभाग का पार्ट है जो लो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की वजह से जाना जाता है और यहाँ पे उतनी हेल्थ सर्विसेज प्राइवेट सेक्टर में भी उपलब्ध नहीं है, बट गवर्नमेंट के थ्रू हम ये करने में सफल हुए हैं। तो इसके लिए देखिए, सबसे पहले तो एक डेडिकेटेड टीम हमें चाहिए जो पूरी तरह से कमिटेड हो, पूरी तरह से इंस्पायर्ड हो इस तरह के काम करने के लिए। साथ में हमें सभी स्टेक होल्डर्स को साथ में लेके चलना पड़ता है। जो जन आरोग्य समिति के माध्यम से हमने जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स हैं गांव के उनको इन्वॉल्व किया, जो पेशेंट्स हैं उनको इन्वॉल्व किया, तो सभी लोगों को एक साथ लेके अगर हम चलेंगे तो डेफिनेटली हर चैलेंज का हम सोल्यूशन ढूंढ सकते हैं।
निकाल सकते हैं। बिल्कुल।
और इसी के साथ समय जो है वो यहीं पूरा हो गया है। पृथ्वीराज जी आपका, विशाल चौहान जी आपका और साथ ही हमारे साथ विश्वनाथ जी भी जुड़े थे। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस चर्चा में, इस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए। साफ है कि लातूर में अच्छे स्वास्थ्य और सुलभ इलाज तक सबकी पहुंच सुनिश्चित करने के लिए कई महत्वपूर्ण कदम उठाए गए, जिससे आज यहाँ के हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर्स लगातार मजबूत हो रहे हैं और ज़मीन पर लोगों को अच्छी सेहत का तोहफा दे रहे हैं। जाहिर है लातूर के रंग लाते प्रयासों से बाकी राज्य और ज़िले भी सीख ले सकते हैं। इसी के साथ आज इस खास पेशकश में फिलहाल इतना ही। Prime Minister Award for Excellence in Public Administration पर यह सीरीज आगे भी जारी रहेगी। न्यू इंडिया बनाने में योगदान देने वाले पुरस्कार विजेताओं से हम आगे की सीरीज में चर्चा जारी रखेंगे और जानेंगे कि कैसे उनके अनुभव और इनोवेटिव इनिशिएटिव्स का लाभ बाकी राज्य और जिले भी ले सकते हैं। इस कार्यक्रम को आप हमारे यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं। अपना अच्छे से ख्याल रखिए और मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।